दोस्तों, हर किसी को कभी न कभी पर्सनल लोन की ज़रूरत पड़ती है, चाहे उसकी फाइनेंशियल ज़रूरतों को पूरा करने के लिए हो या चाहे किसी और कारणवश उसने ज़रूर पर्सनल लोन लिया होगा। लेकिन कई बार क्या होता है, लोन इतनी आसानी से आज की डेट में मिल जाता है कि हम ये नहीं सोचते कि उसकी रीपेमेंट कैसे करेंगे। तो उसकी वजह से दोस्तों हम कई बार जो ईएमआई उसकी मिस कर देते हैं, जिसकी वजह से हमारा CIBIL SCORE जो है ख़राब हो जाता है। इसका इफेक्ट ये रहता है दोस्तों कि भविष्य में कभी भी हमें अच्छे बैंक से लोन मिलना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो आपको गजब की जानकारी देंगे दोस्तों कि अगर पर्सनल लोन की वजह से आपका CIBIL SCORE ख़राब हो गया है तो उसको आप कैसे ठीक कर सकते हो। चलिए शुरुआत करते हैं वीडियो की। तो सबसे पहले तो मैं आपको बता देता हूं कि अगर आपने पर्सनल लोन ले लिया है, अभी तक आपका पर्सनल लोन चल रहा है, आपकी कुछ ईएमआई मिस हो गई है, आपका CIBIL SCORE कम हो गया है, तो घबराने की बिल्कुल भी बात नहीं है। चलिए शुरुआत करते हैं वीडियो की। तो दोस्तों सबसे पहले तो आप ये सुनिश्चित कर लिए कर लीजिए कि अगर आपका अभी भी पर्सनल लोन यहाँ पे चल रहा है तो आपको करना क्या है, बैंक में आपको कॉल करनी है। कॉल करने के बाद में आप ईएमआई नहीं भर पा रहे हैं ऐसा करके उनसे निवेदन आपको करना है। तो आपको कुछ समय दिया जाएगा, आप अपनी जो ईएमआई उसको कंप्लीट कर सके, छोटा छोटा करके आप अमाउंट वहाँ पे जमा कर सकते हैं, जिसकी वजह से आपका CIBIL SCORE के ऊपर नेक्स्ट जो खराब हो गया वो तो हो गया, लेकिन आगे उस पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। तो ये आप थोड़ा सा ट्राई करके देखिए। लेकिन आपको बताएंगे कि अगर CIBIL SCORE खराब हो गया है तो आप उसको कैसे ठीक कर सकते हो। तो सबसे पहले तो मैं आपको बताऊंगा कि आपका अगर अभी लोन चल रहा है तो सबसे पहले तो आपको उसको क्लियर करना है। क्लियर करने के बाद दोस्तों आपको फर्स्ट पॉइंट क्या है, आपको एक लोन लेना है छोटे अमाउंट का, स्मॉल अमाउंट का एक लोन लेना है और उसको कंप्लीट करना है। यानी कि मान लीजिए आपने दस हज़ार रुपये लिए, दस महीने की ईएमआई बना के हज़ार हज़ार रुपये आप उसको कंप्लीट कर दीजिए दस महीने में, ताकि आपके CIBIL SCORE वहाँ पे थोड़ा इंप्रूव हो सके। एक ये कारण हो सकता है दोस्तों, क्योंकि आपका जो CIBIL SCORE कम हुआ है उसका काफ़ी इम्पैक्ट पड़ता है, अच्छे बैंक से आपको लोन लेना मुश्किल हो जाता है। तो आपको यही कोशिश करनी है कि आपको एक पर्सनल लोन लेना है छोटे अमाउंट का, जिसको आप कंप्लीट कर दीजिए, चाहे वो छः महीने में करो चाहे एक साल में कंप्लीट करो। उससे क्या होगा, आपके साल भर के अंदर या फिर छः महीने के अंदर आपके CIBIL SCORE इंप्रूव होता हुआ आपको दिखाई देगा। अब आपको CIBIL SCORE कैसे चेक करना है, ये सबसे बड़ा सवाल आपका आ सकता है। तो उसके रिगार्डिंग मैं एक और वीडियो बना दूंगा कि CIBIL SCORE को फ्री में आप कैसे चेक कर सकते हो। दूसरी चीज़ दोस्तों आपको क्या करनी है, आपको अगर लोन नहीं मिलता है क्योंकि आपका CIBIL SCORE जो है वो काफ़ी ख़राब हो चुका है, हो सकता है कि आपको लोन ना मिले। अगर आपको लोन नहीं मिल रहा है तो आपको करना क्या है, आपको एफडी करवानी है। कई बैंक क्या करते हैं, एफडी के ऊपर भी आपको लोन दे देते हैं। तो आपको एक एफडी करनी है बैंक में, एफडी के ऊपर आपको एक लोन मिल जाएगा, एक क्रेडिट कार्ड भी आपको मिल जाएगा।
जिससे आप वहाँ से लोन लेकर उसको क्लियर ऑफ कर सकते हो, ताकि आपका CIBIL SCORE. इसमें एक चीज़ ध्यान आपको यही रखनी है दोस्तों कि आपको समय पर ईएमआई कंप्लीट करनी है। अगर इसमें भी आपने चूक कर दी, समय के ऊपर आप ईएमआई कंप्लीट नहीं कर पाए, तो आपका CIBIL SCORE और भी नीचे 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 जाता जाएगा, जिसकी वजह से भविष्य में आपको लोन मिलना काफ़ी मुश्किल हो जाएगा। लेकिन फिर भी हो सकता है कि आप चाहते हो कि एफडी ना करूं, मेरे पास इतने पैसे नहीं है कि मैं एफडी करूं, तो एफडी अगर नहीं करोगे तो हो सकता है वो बैंक आपको लोन ना दे। तो तीसरा आपको क्या करना है दोस्तों, तीसरा आपको करना है, आपको कंज्यूमर लोन लेना है। कंज्यूमर लोन से मतलब क्या है दोस्तों, आपको किसी दुकान पे जाके फ्रिज खरीदना है या फिर टीवी खरीदना है और उसको ईएमआई पे आप करवा लीजिए। जैसे कि इसमें सबसे बड़ा हाथ जो है, बड़ा हाथ की मैं बात कर रहा हूँ, यानी कि सबसे अच्छी जो कंपनी आपको बताई जाती है वो है दोस्तों बजाज ईएमआई कार्ड आपको यहाँ पे मिल जाएगा। बजाज फाइनेंस का तो आपने नाम सुना होगा, एक काफ़ी अच्छी कंपनी है जो किसी सामान के ऊपर आपको यहाँ पे ईएमआई देती है, यानी कि सामान आपका घर पे आ जाएगा, आप एक भी पैसा दिए बिना आपको मिल जाएगा। जीरो परसेंट ई के ऊपर आपको ये मिल जाएगा और उसकी ईएमआई को आप समय के ऊपर क्लियर करते रहो, फिर वो आपका छः महीने या एक साल के अंदर आपका जो credit score है या फिर CIBIL SCORE है वो इम्प्रूव होता आपको दिखाई देगा। अब ये सामान आप किसी भी इलेक्ट्रॉनिक दुकान से खरीद सकते हो, वहाँ से आपका बजाज ईएमआई कार्ड बन, बन जाएगा। बजाज ईएमआई कार्ड CIBIL कम होने पर भी आपको मिल जाता है, यानी कि CIBIL SCORE आपका कम है, 300 है, 400 है, 500 है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आपका कार्ड यहाँ पे बन जाएगा और उससे लेन देन करके आप अपना CIBIL SCORE ठीक कर सकते हो। ये तीन मैंने बताया जो सॉलिड है। यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों, पुअर credit score से आपको अच्छा credit score कैसे करना है, ये तीन मैंने आपको चीज़ें बताई है। अगर आपको ये पसंद आया है, आपके दिमाग में कोई और भी है तो आप कमेंट करके बताइए कि और भी साधन है। वैसे तो इसके बहुत से उपाय हैं CIBIL SCORE ठीक करने के, लेकिन जो बेस्ट में मुझे लगा मैंने आपको ये बताए हैं। बाकी जानकारी आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं दोस्तों नई वीडियो में।